दोस्तों, हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सैमसंग के उन डिवाइस के बारे में जिनको नए एफ ओ टी अपडेट्स मिले हैं इंडिया के अंदर। तो सैमसंग का कौन-कौन सा डिवाइस है जो सैमसंग के यूज़र हैं, सैमसंग के डिवाइस यूज़ करते हैं, तो उन डिवाइस के लिए नया नया सॉफ्टवेयर अपडेट जो है देखने को मिले हैं। जो ओल्ड से ओल्ड स्मार्टफोन था, जो लेटेस्ट स्मार्टफोन था, उन स्मार्टफोन के अंदर भी जो है अपडेट देखने को मिले हैं। तो कौन-कौन सा डिवाइस है, चलिए मैं आपको इस वीडियो में पूरा इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ। तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा, चैनल को अभी तक आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए, जो सैमसंग के डिवाइस हैं मैं आपको एक एक करके बता रहा हूँ। जो सैमसंग का एक टैब है S seven F E L T device, इसके लिए एक नया सॉफ्टवेयर अपडेट जो है देखने को मिल जाता है। इसके अगर हम अपडेट की फाइल की साइज़ की बात करते हैं तो इसकी अपडेट की फाइल की साइज़ है two hundred and fifty M B की, दो सौ पचास एम बी की अपडेट की फाइल है, ढाई सौ एम बी की मई का सिक्योरिटी पैच देखने को मिल जाते हैं। तो अच्छा, सैमसंग का जो tab S seven F E L T device use करते हैं तो सॉफ्टवेयर अपडेट में जाइए, अपने डिवाइस को अपडेट कर लीजिएगा। अगले स्मार्टफोन के अपडेट के बारे में बात करते हैं तो अगला स्मार्टफोन है सैमसंग का Samsung Galaxy A fifty three five G smartphone. इसके लिए भी सैमसंग ने एक नया सॉफ्टवेयर अपडेट रोल आउट करा है इंडिया के अंदर। अगर हम इसकी अपडेट की फाइल की साइज़ की बात करते हैं तो इसकी अपडेट की फाइल की साइज़ है two hundred sixty two M B की, यानी दो सौ बासठ एम बी की अपडेट की फाइल है। जून का सिक्योरिटी पैच देखने को मिल जाते हैं। इसके अंदर सैमसंग ने डिवाइस के स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया है, डिवाइस के सिक्योरिटी को इम्प्रूव किया है, बग को फिक्स किया है, नए पुराने फीचर को इम्प्रूव किया है। तो अभी तक आपने इस डिवाइस को अपडेट नहीं किए हैं तो अपडेट कर लीजिएगा। जो सैमसंग का A fifty three five G smartphone use करते हैं तो इसके लिए एक नया सॉफ्टवेयर अपडेट देखने को मिल गया है, तो अपडेट कर लीजिएगा। अगले स्मार्टफोन के अपडेट के बारे में बात करते हैं तो अगला स्मार्टफोन है सैमसंग का Samsung Galaxy F fifteen five G. जी हाँ दोस्तों, जो सैमसंग का एफ पंद्रह डिवाइस आया था, जो फाइव जी स्मार्टफोन था, इसके अंदर जो है एक नया अपडेट देखने को मिला है। इसकी अपडेट की फाइल की साइज़ है two hundred and seventy six M B की, दो सौ छिहत्तर एम बी की अपडेट की फाइल है। इसके अंदर आपको जो है लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच देखने को मिल जाते हैं जून का। इसके अंदर भी जो है डिवाइस को, डिवाइस के स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया गया है, डिवाइस के सिक्योरिटी को इम्प्रूव किया है, बग को फिक्स किया है, नए पुराने फीचर को इम्प्रूव किया है। तो अभी तक आपने इस डिवाइस को अपडेट नहीं किए हैं तो सॉफ्टवेयर में जाकर अपने इस डिवाइस को अपडेट कर लीजिएगा। अगला स्मार्टफोन के अपडेट के बारे में बात करते हैं तो अगला स्मार्टफोन है सैमसंग का Samsung Galaxy S twenty three five G smartphone. जो एस ट्वेंटी थ्री है, एस ट्वेंटी थ्री प्लस है, एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा है, इन तीनों डिवाइस के लिए जून के सिक्योरिटी पैच के साथ में अपडेट देखने को मिला है। अपडेट की फाइल है three hundred seventy seven M B की, तीन सौ सतहत्तर एम बी की अपडेट की फाइल है। और इसके अंदर जो है आपको जून का सिक्योरिटी पैच देखने को मिल जाते हैं। इसके अंदर भी जो है डिवाइस के सिक्योरिटी को इंप्रूव किया है, डिवाइस के स्टेबिलिटी को इंप्रूव किया गया है, बग को फिक्स किया गया है, नए पुराने फीचर को इंप्रूव किया है। तो अभी तक अपने इस डिवाइस को अपडेट नहीं किए हैं तो अपडेट कर लीजिएगा।
दोस्तों मैं आप लोगों से एक बात बताना चाहूँगा कि मेरा एक सेकेंड चैनल है जो Gaming Channel है, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं ड्रीम गेमर 2.0 के नाम से 2.0 यहाँ पे यूज़र यूज़र नेम देख सकते हैं। इस यूज़र नेम से सर्च करेंगे at the rate dream gamer two dot तो मेरा चैनल आ जाएगा। और यहाँ पे आपको जो है ये जो आपको बैकग्राउंड में कीबोर्ड माउस सेटअप यहाँ पे आपको पीसी दिख रहा है, मैं अभी लेटेस्ट में अपने अपने चैनल के लिए लगवाया हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं मेरे चैनल पे आपको गेमिंग से रिलेटेड वीडियो देखना देखने को मिलेगा। फ्री फायर, GTA 5, बहुत सारे जो गेम हैं उनको हम अपने चैनल पे खेलेंगे और प्ले करेंगे और वीडियो भी यहाँ पे आ रहा है। तो अभी तक अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिएगा। जो गेमिंग में इंटरेस्ट रखते हैं तो जाकर मेरे इस चैनल को चेकआउट कर लीजिएगा। आपको अच्छा लगे तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ये थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन आप लोग के साथ शेयर करना था। चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस नाम से। इसका इस चैनल का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो वहाँ पर जाइए। मैं यहाँ पर अभी गेम से रिलेटेड वीडियो बनाता हूँ और गेमिंग हम इस चैनल पर कर, करेंगे और करते हैं, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगले स्मार्टफोन की अपडेट के बारे में बात करते हैं तो अगला स्मार्टफोन है सैमसंग का Samsung Galaxy A zero four S smartphone, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। इस स्मार्टफोन के अंदर एक नया सॉफ्टवेयर अपडेट देखने को मिल जाते हैं। इसके अपडेट की फाइल है one hundred eighty four M B की, यानी एक सौ चौरासी एम बी का अपडेट की फाइल है। मई का सिक्योरिटी पैच देखने को मिल जाते हैं। इसके अंदर भी जो है डिवाइस के सिक्योरिटी को इंप्रूव किया गया है, डिवाइस के स्टेबिलिटी को इंप्रूव किया है, बग को फिक्स किया है, नए पुराना फीचर को इंप्रूव किया है। तो अभी तक अपने इस डिवाइस को अपडेट नहीं किए हैं तो सॉफ्टवेयर अपडेट में जाइए, अपने इस डिवाइस को अपडेट कर लीजिएगा। अगला स्मार्टफोन है सैमसंग का Samsung Galaxy S twenty four ultra device, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। इस स्मार्टफोन के लिए भी एक नया सॉफ्टवेयर अपडेट देखने को मिल जाता है। जून के सिक्योरिटी पैच के साथ में अपडेट की फाइल है four hundred and fifty three M B की, चार सौ तिरपन एम बी की अपडेट की फाइल है। इसके अंदर जून का सिक्योरिटी पैच देखने को मिल जाते हैं। इसके अंदर भी जो है डिवाइस के सिक्योरिटी को इंप्रूव किया है, डिवाइस के स्टेबिलिटी को इंप्रूव किया है, बग को फिक्स किया गया है, नए पुराने फीचर को इंप्रूव किया गया है। तो अभी तक अपने इस डिवाइस को अपडेट नहीं किए हैं तो अपडेट कर लीजिएगा। अगले स्मार्टफोन के अपडेट के बारे में बात करते हैं तो अगला स्मार्टफोन है सैमसंग का Samsung Galaxy A zero three S smartphone, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके लिए भी जो है एक नया अपडेट देखने को मिल गया है मई के सिक्योरिटी पैच के साथ में। जो A zero three S smartphone use करते हैं, जो काफ़ी ओल्ड स्मार्टफोन है, इसके अंदर जो है two hundred and one M B के अपडेट की फाइल है, दो सौ एक एम बी के अपडेट की फाइल है। मई का सिक्योरिटी पैच देखने को मिल जाते हैं। इसके अंदर भी जो है डिवाइस के सिक्योरिटी को इंप्रूव किया गया है, डिवाइस के स्टेबिलिटी को इंप्रूव किया गया है, बग को फिक्स किया गया है, नए पुराने फीचर को इंप्रूव किया है। तो अभी तक अपने इस डिवाइस को अपडेट नहीं किए हैं तो अपडेट कर लीजिएगा। हाल फिलहाल वीडियो में ही थी इन्फॉर्मेशन, और आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजिएगा, क्योंकि मेरे इस चैनल पे आपको जो है फ़ोन से अपडेट से रिलेटेड वीडियो आपको देखने को मिलते रहेंगे और जो इंपॉर्टेंट फीचर होते हैं वन you आई से रिलेटेड, One UI 6.1 से रिलेटेड, वो भी मैं आपको अपने चैनल पे जो है शेयर करता रहता हूँ। तो ज़रूर से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और मैं आप लोग को बता दूँ कि ज़रूर से आपकर जाकर डिस्क्रिप्शन में चेकआउट कर लीजिएगा। मैं Gaming Channel का सेकेंड चैनल में लिंक दे दिया हूँ, वहाँ पे हम लोग गेम खेलेंगे, गेम प्ले करेंगे, लाइव करेंगे, तो आप लोग जाकर वहाँ पे भी थोड़ा सा सपोर्ट करिएगा।